स्वागत है आपका IndiaTV में। दोपहर के तीन बज चुके हैं। मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। बुलेटिन में बात प्रधानमंत्री Narendra Modi के कर्तव्य पथ की करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट सेंट्रल विस्टा बनकर तैयार है। पीएम मोदी कल इसे देश को समर्पित करेंगे। इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक जाने वाला राजपथ और इंडिया गेट के इर्द गिर्द वाला पूरा इलाका रिडेवलप कर दिया गया है। इसे ही सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का नाम दिया गया है। आजादी से पहले इसे किंग्सवे के नाम से जाना जाता था। आजादी के बाद किंग्सवे का नाम बदलकर राजपथ कर दिया गया और अब इसका नाम कर्तव्य पथ रखने का फैसला किया गया है। ndmc ने राजपथ का नाम बदलने का प्रस्ताव पास भी कर दिया है। कल प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस कर्तव्य पथ का उद्घाटन करेंगे वह कैसा दिखता है, इन तस्वीरों के जरिए आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये तस्वीरें नए सेंट्रल विस्टा की हैं। तस्वीरें देखकर आप इसकी भव्यता का अंदाजा लगाइए। कर्तव्य पथ के दोनों तरफ से वॉकवे नए सिरे से डेवलप किए गए हैं। पुरानी जंजीरों को दुरुस्त करके नया लगाया गया है। इसी तरह इंडिया गेट के आसपास के एरिया को भी रीडेवलप किया गया है। पूरे इलाके में 4000 से ज्यादा पेड़ लगाए गए हैं। इनमें से 140 नए पेड़ हैं तो एक सौ इक्यानवे पेड़ अभी लगाए जाने बाकी हैं। रीडेवलपमेंट के दौरान 47 से ज्यादा पेड़ों को हटाकर नई जगह शिफ्ट किया गया है। पार्किंग की जगह जो पहले थी ही नहीं, उसकी जगह नई पार्किंग बनाई गई है। गणतंत्र दिवस की परेड भी राजपथ से होकर गुजरती है। ये तस्वीरें आपने पहले भी देखी होंगी। इसे देखने के लिए भी राजपथ के दोनों तरफ व्यवस्था की गई थी, उसे और बेहतर किया गया है। इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन की तरफ बढ़ेंगे तो राजपथ के पैरेलल नहरें हैं। इन कैनाल्स को रिडेवलप किया गया। पार्क में टहलने के लिए अलग से पाथ बनाए गए। कैनाल्स की तस्वीरें देखिए जिनके ऊपर ब्रिज बनाए गए हैं। ये वॉक करने वाले ब्रिज हैं। आप कैनाल्स को ब्रिज के जरिए पार कर सकते हैं। इन कैनाल्स को क्रॉस करने के लिए कुल 16 ब्रिज बनाए गए, 16 पुल बनाए गए। यानी अब अगर आप इंडिया गेट के लॉन्स पर वॉक करना चाहें तो इर्द गिर्द आपको खूबसूरत नजारे भी दिखेंगे। वो नजारे किस तरह के होंगे, इन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं। आप इंडिया गेट जाएंगे तो आप इन्हीं तस्वीरों से रूबरू होंगे, इस तरह के नजारों से रूबरू होंगे और मॉर्निंग वॉक, साइकिलिंग करने के लिए, इवनिंग वॉक करने के लिए एक बेहतरीन जगह भी इसे कहा जा सकता है। अमर जवान ज्योति को वॉर मेमोरियल में मर्ज करने के बाद इंडिया गेट भी बदल चुका है। अब राजपथ पर सैर का एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग हो जाएगा और इसका नया नाम भी होगा जिसे कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा।
मैं अपने सभी कॉलीग्स का धन्यवाद देना चाहती हूँ जिन सब ने मिलकर ये आज फैसला लिया और इस फैसले के पीछे जो इतिहास है वो भी आपको बताना चाहती हूँ कि इतिहास है कि इस जगह का नाम पहले किंग्सवे होता था और दूसरी जो सड़क है जो इससे मिलती है उसका नाम क्वींसवे होता था। तो क्वींसवे को बदलकर आज़ादी के बाद जनपथ किया गया, लेकिन जो किंग्सवे था उसका नाम राजपथ कर दिया गया। उसका सही मायनों में राज की जो विचार था उसको नहीं बदला गया। लेकिन आज़ाद भारत में जब लोकतंत्र का माध्यम हमने सरकारी तौर पर चुना तो जो हम सबकी प्रेरणा है वो प्रेरणा जो है वो अधिकार नहीं बल्कि कर्तव्य है।
सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के चलते दिल्ली का इंडिया गेट पिछले 20 महीने से आम लोगों के लिए बंद था, लेकिन अब परसों से इसे आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। इस 20 महीने में इंडिया गेट और उसके आसपास का एरिया कितना बदल गया है, देखिए इंडिया गेट के सामने से संवाददाता गौनिका अरोड़ा की ये रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री Narendra Modi के dream project central vista project का कुछ हिस्सा बनकर तैयार हो चुका है और कल शाम को प्रधानमंत्री Narendra Modi इंडिया गेट से इसका उद्घाटन करेंगे। हम इस वक्त आपको टॉप एंगल व्यू दिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये सेंट्रल विस्टा एवेन्यू जिसका कल उद्घाटन होगा कितना खूबसूरत दिखाई देता है। मेरे पीछे जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये पूरा वो विजुअल है जो कि बहुत ही खूबसूरत इस वक्त यहाँ से दिखाई दे रहा है। ये दरअसल इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन की तरफ जब आप आते हैं तो ये पूरा रास्ता जिसे पहले राजपथ कहा जाता था और आज इसका नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया गया है। इसी कर्तव्य पथ के आसपास के लगभग तीन दशमलव नौ दो किलोमीटर के एरिया में ये पूरा प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसमें तमाम भवन यानी कि नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, इसके अलावा उपराष्ट्रपति का निवास, इसके साथ साथ आसपास जो भवन, रेल भवन, शास्त्री भवन, इसके अलावा हैदराबाद हाउस, जामनगर हाउस, ये तमाम भवनों का भी रीडेवलपमेंट किया जाएगा। लेकिन अभी फिलहाल इस कर्तव्य पथ के आसपास के हिस्से का रीडेवलपमेंट किया गया है, जिसमें कि आसपास के इंडिया गेट के आसपास के एरिया के लॉन्स, इसके अलावा जो वॉकिंग पाथ है उन्हें रीडेवलप किया गया है, आसपास के पूरा ग्रीन कॉरिडोर उसको दोबारा से रीडेवलप किया गया है। ये सारी खूबसूरत तस्वीरें आपको विजुअली तो दिखाई दे रही हैं, अब हम आपको सीधे यहाँ से दिखा रहे हैं और परसों से आप इस खूबसूरत सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का खुद से आनंद ले पाएंगे जब ये सेंट्रल विस्टा एवेन्यू कल प्रधानमंत्री Narendra Modi इनॉग्रेट करके जनता के लिए खोल देंगे। यानी कि जब आप घूमने आएंगे India Gate, north block, south block, Rashtrapati Bhavan, तो आपको यहाँ से ये खूबसूरत नजारा इस सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का दिखाई देगा।
कल प्रधानमंत्री Narendra Modi शाम में सेंट्रल विस्टा का उद्घाटन करेंगे। इस दौरान सुरक्षा के क्या इंतजाम रहने वाले हैं, प्रोग्राम के लिए क्या तैयारियां की जा रही हैं, गौनिका की एक और रिपोर्ट देखते हैं।
इंडिया गेट जो पिछले 20 महीनों से आम जनता के लिए बंद था, जहां आप पहले इंडिया गेट के बिल्कुल पास जाकर वहां उसे देख सकते थे, तस्वीर खिंचा सकते थे, लेकिन पिछले 20 महीने से सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के रीडेवलपमेंट के लिए ये पूरा एरिया बंद था। लेकिन अब ये एरिया परसों से खुल जाएगा, यानी कि अब लोग यहाँ पर आ पाएंगे। कल जब प्रधानमंत्री Narendra Modi यहाँ पर इस सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर देंगे, इसे जनता के लिए खोल दिया, खोल दिया जाएगा और परसों से तमाम लोग यहाँ पर आ पाएंगे, यानी कि शुक्रवार की सुबह से सभी लोग इंडिया गेट के इस परिसर की तरफ आ पाएंगे। क्या खास तैयारियां की गई है वो अब आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से लाइटिंग का पूरा अरेंजमेंट यहाँ पर किया गया है, क्योंकि कल शाम को जो खास कार्यक्रम यहाँ पर होगा उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi, इसके अलावा तमाम केंद्रीय मंत्री, तमाम नेता यहाँ पर मौजूद होंगे और बेहद ही खूबसूरत तरीके से इस कार्यक्रम को अंजाम दिया जाएगा। एक बड़ा सा मंच यहाँ पर बनाया गया है और कल ये पूरा रास्ता कल तक बंद रहेगा, लेकिन उसके बाद इसे खोल दिया जाएगा। 6 से 9 बजे तक के लिए ट्रैफिक डाइवर्जन भी रहेगा और ये पूरे रास्ते में जाने के लिए लोग काफी बेताब है। पहले जब लोग वहां पर इंडिया गेट के बिल्कुल पास जाकर तस्वीरें खिंचाते थे और अभी फिलहाल आपको यहाँ पर तस्वीर दिखाते हैं कि लोग बैरिकेड के पास यहाँ पर खड़े होकर दूर से ही इंडिया गेट के साथ अपनी तस्वीर लेते हैं। लेकिन अब परसों से जब ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का उद्घाटन हो जाएगा तब लोग बिल्कुल इंडिया गेट के पास जाकर वहां पर तस्वीरें खिंचा पाएंगे और ये सारे बैरिकेड्स यहाँ पर हट जाएंगे। और यहाँ पर इसके अलावा कई ऐसे लाइट पोल्स हैं जिनको जो पहले से बने हुए हैं, जिनको दोबारा से रिडेवलप किया गया है, सही किया गया है, लेकिन अभी कई ऐसे लाइट पोल्स हैं जिनको दोबारा से यहाँ पर लगाया गया है। बड़ी संख्या में लाइट पोल्स को लगाया गया है ताकि पूरी लाइटिंग इस एरिया में रहे। इसके अलावा सुरक्षा के लिहाज से सीसीटीवी कैमरास भी और ज़्यादा इंस्टॉल किए गए हैं और जब ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट खुल जाएगा तब सुरक्षा के लिए तमाम पुलिसकर्मियों की तैनाती भी यहाँ पर रहेगी ताकि ये पूरा एरिया इसके लोगों के लिए एंजॉयमेंट के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए रहे, लेकिन उसके साथ साथ सुरक्षित भी रहे।
तो आपने अभी इंडिया गेट की तस्वीर देखी, अब हम आपको इंडिया गेट और सेंट्रल विस्टा के आसपास का नजारा दिखाते हैं। देखिए कैसे 20 महीने के अंदर ही पूरे एरिया को बदल दिया गया।
इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन जाने वाले पूरे रास्ते, जिसे पहले राजपथ कहा जाता था और अब उसे कर्तव्य पथ का नाम दिया गया है, उसके दोनों तरफ के हिस्से को किस तरीके से उसकी पूरी रूपरेखा बदल दी गई है, उसकी तस्वीर हम आपको दिखाते हैं बिल्कुल करीब से कि किस तरीके से ये जो पूरा एरिया था उसे कैसे पूरा तरह खूबसूरत बना दिया गया है, पूरी तरह इसे रीडेवलप कर दिया गया है। और रीडेवलपमेंट में सबसे पहला जो काम किया गया इस पूरे पत्थर को बदलने का किया गया। जो पत्थर पुराना हो चुका था या जो पत्थर जिसे दोबारा से इस्तेमाल लाया जा सकता था उसे अब पूरी तरह यहाँ पर और खूबसूरत तरीके से यहाँ पर लगाया गया है। इसके अलावा सफाई कर्मचारी लगातार यहाँ पर रहेंगे ताकि इस पूरे एरिया की, जिसे अब रीडेवलप करके सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जिसे नाम दिया गया है, उसकी पूरी सफाई भी साथ साथ होती रहे, एरिया गंदा ना हो। पूरा एरिया जो है उसे ग्रीन कॉरिडोर की तरह बनाया गया है। जो गार्डन्स हैं उन्हें पूरी तरह उनमें नई घास, नए फूल वो लगाए गए हैं। इसके अलावा ये जो नहर जो पहले भी इंडिया गेट के आसपास दिखाई देती थी वो नहर भी अब उसे पूरी तरह साफ किया गया है। इसके अलावा अब उसके ऊपर चलने के लिए पैदल पुल बनाए गए हैं, यानी कि अगर आप इस नहर का एंजॉयमेंट लेना चाहते हैं, इसका नज़ारा लेना चाहते हैं तो आप उस पुल पर भी चल सकते हैं। इसके अलावा बोटिंग की सुविधा भी जल्दी यहाँ पर उपलब्ध करवाई जाएगी। वहीं जहाँ पर खाने पीने की चीज़ों की बात है, यानी कि वेंडर्स, यहाँ पर लगभग सीपीडब्ल्यू की तरफ से पांच वेंडिंग जोन बनाए गए हैं। दो मानसिंह रोड पर, दो राज, दो Rajpath दो मानसिंह रोड पर, दो दूसरे कोने में और इसके अलावा एक वेंडिंग जोन इंडिया गेट के ही एक, एक, एक नंबर गेट की तरफ लगाया गया है और एक वेंडिंग जोन में लगभग 40 वेंडर्स होंगे जो अलग अलग तरह का खाना लोगों को प्रोवाइड करवाएंगे। और यहाँ पर आपको बताएं कि कई अलग अलग राज्यों का खाने की भी सुविधा आपको मिलेगी, यानी कि अलग अलग राज्यों के फूड स्टॉल आपको दिखाई देंगे। हालांकि पहले जिस तरीके से दिखाई देता था कि लोग गार्डन में बैठकर वहीं पर खाना बेचने वाले वेंडर्स आते थे और वहीं पर लोग बैठकर खाते थे, लेकिन अब वो सुविधा यहाँ पर नहीं मिलेगी। आप गार्डन में बैठकर ना तो खा सकते हैं और ना ही कोई वेंडर गार्डन में आकर खाना आपको बेच सकता है। यानी कि अगर आपको खाना खाना है तो आपको उन तमाम वेंडिंग जोन में ही जाना होगा जहां पर खाने की सुविधा उपलब्ध होगी।
तो आपको पता होगा कि Rajpath अब कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा। Rajpath में जहां पहले बजरी होती थी, कच्ची सड़क होती थी, वहां अब ग्रेनाइट की फ्लोरिंग नजर आएगी। रायसीना हिल से लेकर इंडिया गेट तक 16 किलोमीटर से ज्यादा लंबा पाथवे बनाया गया है। आपको दिखाते हैं कर्तव्य पथ में बन चुके Rajpath में क्या क्या बदलाव आए हैं, क्या क्या नया लगाया गया है। IndiaTV संवाददाता पवन नारा की ये रिपोर्ट देखिए।
पहले Rajpath के दोनों तरफ नब्बे हजार स्क्वायर मीटर इलाके में यहाँ बजरी होती थी, लेकिन अब यहाँ ग्रेनाइट की फ्लोरिंग की गई है जो इस इलाके को धूल और प्रदूषण से मुक्त करती है और बेहतर लुक देती है। इतना ही नहीं, इस फ्लोरिंग के नीचे ओएफसी केबल्स भी डाली गई हैं, यानी 26 जनवरी 15 अगस्त को सीसीटीवी कैमरे से लेकर जो पब्लिक एड्रेस सिस्टम है उसके लिए वायरिंग परमानेंट कर दी गई है ताकि आपको ऊपर कोई जाल दिखाई ना दे। जो पहले ऊपर पोल्स पर तार दिखाई देते थे वो नहीं दिखाई देंगे। और पोल्स पर इस तरीके से सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, नए पोल हैं। इन्हें स्मार्ट पोल इसलिए कह सकते हैं क्योंकि इन पर वाईफाई रिसीवर से लेकर ऑप्टिकल फाइबर वायरिंग तक पहले से ही की जा चुकी है। यानी अब ये सारे पोल्स प्लग एंड प्ले हैं। जैसे ही कोई आयोजन हो सीधे आप स्पीकर अटैच कीजिए और पूरे इस कर्तव्य पथ के इलाके में आपको आवाज़ सुनाई देगी। इतना ही नहीं, वायरिंग का कमाल ये है कि दूरदर्शन से लेकर एयरफोर्स तक और सीसीटीवी कैमरे से लेकर आर्मी तक सबकी ऑप्टिकल फाइबर इसी Rajpath या कहें कि कर्तव्य पथ के बगल के इस इलाके से पहले से ही ले कर दी गई है। और ये इलाका नब्बे हज़ार से ज़्यादा, नब्बे हज़ार स्क्वायर मीटर से बढ़कर अब एक लाख दस हज़ार स्क्वायर मीटर का वो इलाका है जिस पर ग्रेनाइट फ्लोरिंग की गई है।
इंडिया गेट के लॉन्स में जो बहुत से लोग घूमने आते थे वो रायसीना हिल से लेकर इंडिया गेट तक पैदल जाना पसंद करते थे, लेकिन चूंकि राजपथ पर पेड़ नहीं है, धूप ज़्यादा होती थी, इसलिए लोग इस तरीके से पेड़ों के नीचे चलना पसंद करते थे, जिसकी वजह से घास खराब हो जाती थी। लेकिन अब इन्हीं इलाकों में 16 किलोमीटर से ज़्यादा के पाथवेज बनाए गए हैं, जो इस तरीके से ग्रेनाइट से सजे हुए हैं, जिस पे चलते हुए आप रायसीना हिल से लेकर और सीधे इंडिया गेट तक जा सकते हैं। और अगर आपको सड़क के पार करने में कोई दिक्कत या परेशानी है तो उसका भी ध्यान रखा गया है। इस तरीके से हर सड़क को पार करने के लिए ये अंडरपास बनाए गए हैं, यानी आप रायसीना हिल से लेकर और इंडिया गेट तक बिना ट्रैफिक का सामना किए लॉन्स, पाथवेज, अंडरपास, इन सब से होते हुए इंडिया गेट सी हेक्सागन तक पहुंच सकते हैं।
लेकिन आपको याद होगा सेंट्रल विस्टा को लेकर विपक्ष लगातार केंद्र सरकार पर हमला करता रहा है। सच ये है कि इस प्रोजेक्ट की देश को बहुत जरूरत थी, दिल्ली को बहुत जरूरत थी। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के जरिए राजपथ इंडिया गेट को ठीक करके नया बनाना, क्योंकि पुरानी पड़ चुकी चीजों को बदलना था और उनकी जगह नए सामान लगाए जाने थे, तो ये काम दुरुस्त कर लिया गया। यहां पर आम लोग और सैलानी बहुत संख्या में आते हैं, तो इनको भी नई सुविधाएं देना, पैदल चलने वाले काफी आते हैं, इनके लिए भी नई सुविधाओं का इंतजाम करना, राष्ट्रीय पर्व जैसे कि 26 जनवरी, 15 अगस्त जैसे आयोजनों के लिए खास इंतजाम करना, जो कि पवन के रिपोर्ट में भी अभी आपने देखी, ये सब कुछ इसी प्रोजेक्ट में शामिल था जो अब सामने नजर भी आ रहा है। सेंट्रल विस्टा से गौनिका अरोड़ा की एक और रिपोर्ट आपको इसी से जुड़ी हुई दिखाते हैं।
बीस हजार करोड़ की लागत से बनने वाले सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का एक हिस्सा पूरा हो चुका है और अब उसे कल प्रधानमंत्री Narendra Modi उसका उद्घाटन करके जनता के सुपुर्द कर देंगे। हम इस वक्त जहां पर मौजूद हैं, दरअसल ये इंडिया गेट के बिल्कुल नजदीक का हिस्सा है। इंडिया गेट के दोनों तरफ के हिस्से को, यानी कि जो रोड इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक जाती है, जिसे पहले राजपथ कहा जाता था और अब इसे केंद्र सरकार ने इसका नाम बदलकर कर्तव्य पथ रखा है, इस पूरे कर्तव्य पथ के दोनों तरफ के हिस्से को किस तरीके से रीडेवलप किया गया है, उसे ही सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट कहा जाता है। अब हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं कि किस तरीके से इसे रीडेवलप किया गया। ये पूरा जो लाल पत्थर आप देख रहे हैं, इस सारे लाल पत्थर से इसे रीडेवलप किया गया है। पूरा जो ग्रीन कॉरिडोर है उसके उसे दोबारा से रीडेवलप किया गया है, यानी कि जो घास पहले सूख गई थी, जो घास पहले सही तरीके से सही कंडीशन में नहीं थी, अब उसे पूरी तरह ग्रीन कॉरिडोर यहाँ पर बना दिया गया है। गार्डन्स को पूरी तरह रीडेवलप कर दिया गया है। ये जो सामने की तरफ आप सीढ़ियाँ देख रहे हैं, सामने की तरफ जो आप प्लेटफॉर्म देख रहे हैं, दरअसल ये एक अंडरपास बनाया गया है, यानी कि जो लोग इंडिया गेट के इस तरफ होंगे और रोड के दूसरी तरफ जाकर जाना चाहेंगे पैदल, वो पहले रोड का इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब वो इस पैसेज का इस्तेमाल करते हुए रोड के दूसरी तरफ पहुंच सकते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से पूरा पैसेज काम करता है। दरअसल ये जो पूरा पैसेज है, इसमें अगर आप इस नीचे, इस पैसेज के नीचे की तरफ से जाएंगे तो पहले इस तरीके से होता था कि इंडिया गेट से दूसरी तरफ हिस्से में जाने के लिए आपको इस रोड से क्रॉस करके पैदल वहां तक उस हिस्से की तरफ जाना पड़ता था, दूसरी तरफ के गार्डन की तरफ जाना पड़ता था, लेकिन अब आप सिर्फ उस अंडरपास का इस्तेमाल करते हुए उस हिस्से में पहुंच सकते हैं। इसके अलावा पूरे बाहर के एरिया को रिडेवलप किया गया है, इस तरीके के गेट्स लगाए गए हैं, तमाम तरह के लाइट पोल्स लगाए गए हैं और इस तरीके का खास लाल पत्थर का इस पूरे रीडेवलपमेंट में इस्तेमाल किया गया है। अब हम आपको नहर का हिस्सा भी दिखाते हैं। दरअसल जो लोग भी इंडिया गेट आए हैं उन्हें ये जानकारी होगी कि इंडिया गेट के कुछ हिस्सों में कुछ नहर है, उन नहरों को किस तरह रीडेवलप किया गया है। हालांकि इस पूरे हिस्से को फिलहाल कवर किया गया है ताकि जब जनता के लिए कल इसे खोला जाए तो जनता के लिए पूरी तरह ये एक सरप्राइज हो।